नाजडेता के अनेक मंदर हैं हमारे देश में कुछ मंदर फॉस प्राचीन है, तो कुछ की कुछ अलग मान्यता है और नाज़फश्मी और अन्य अफसरोग भख्तों की फीड उमर्ती है इन मंदरों के आंगन में स्टार प्लस के सीरियर पांडिया स्टोर में सुमन के सामने खुल गई है गौतम और धरा की पोल और ये पोल खोली है इस डॉक्टर साहिबा ने जिन्होंने गौतम को अपने सामने देखते ही गौतम से वो 30,000 रुपई की डिमांड कर दी जो गौतम ने उस औरत के इलाज के लिए दिये तो थे लेकिन उस औरत के चले जाने से वो पैसे वापस भी ले लिए असल में रिशिता इस हॉस्पिटल में भरती थी क्योंकि उसे गैस हो गई थी लेकिन जैसे ही डॉक्टर ने 30,000 रुपई की डिमांड की तो रिशिता ये सुनकर हैरान रहे गई कि सिर्फ गैस के होने के 30,000 रुपई कैसे हो सकते हैं तब ही उस डॉक्टर साहिपा ने सब के सामने ये बताया कि वो 30,000 रिशिता के इलाज के नहीं बलकि उस औरत के इलाज के हैं जो अब इस बच्चे को यहाँ छोड़ कर चली गई है यानि सुमन के सामने ना सिफ 30,000 रुपई का खुलासा हुआ है बलकि इस बात का भी खुलासा हुआ है कि इस बच्चे की मा अब यहाँ पर नहीं है हाँ पर इसकी गलती नहीं थी उसने नहीं चुपा के रका था उसे खुध भी पता नहीं है इस बार गम भी पसा हुआ हाँ यह निकल गई और कि गउदी निकल गई देना चुपाई बात गॉंबी को एक्चली मौका नहीं मिला मा को बताने के लिए और बताने वाला था इत्ते में पूरा राइता पहल गया तो अभी उसको भी समझ में नहीं आ रहा है मा तो बस यह के अभी पर अभी की गलती हो तो भी गॉंबी तो बेटा है तो इसलिए कोच नहीं है हसते खेलते डाटते रोते निकाल देंगे हाँ वो तो है एक चीज है कि पढ़िया परिवार एकदम बहुत सीरियस नहीं हो जाते है तो उसको थोड़ा लाइटली इस वे ओफ लाइफ लाइफ इस स्लाइस ओफ लाइफ करके आगे बढ़ जाते है दारों में ह ग्यास था करके निकल जाते है